देश में रेप के मामले रुपने का नाम नहीं ले रहे आई दिन कही ना कही नाबालिका के साथ रेप का मामला सामने आई ही जाता है अब पठानकोट के हलका सुजानपूर में पढ़ते थानशापूर कंडी में एक मामला सामने आया है जिसमें एक नाबालिक लड़की की और से शिकाय दर्ज करवाई गई है कि उसके साथ चार यूवकों ने रेप किया जिसके बाद पुलिस ने चार लोगों पर मामला दर्ज कर कारवाई शुरू कर दी है फिलहाल पुलिस ने एक आरोपी को गिरफतार भी कर लिया है और बाकी तीन लोग अभी तक फरार बताये जा रहे हैं जिनकी पहचान हो चुकी है इस बारे में जानकारी देते हुए पुलिस अधिकारी ने बताया कि रेप की इस वारदात को अंजाम देने वाले चारो आरोपिय पर मामला दर्ज किया गया है जिसमें एक को गिरफ्तार भी कर लिया गया है और तीन अभी तक फरार हैं जिने जल गिरफ्तार कर लिया जाएगा उन्होंने बताया कि लड़की घर में अकीली थी तब ही इन चारों ने उसके साथ बलात कर किया फिलहाल मामला दर्च कर आगे की कारवाई की जा रही है एक शक्सिनों गिर्फ्तार गिता है तेने जड़े फरार रहे होना नूं फटन लेप पर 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 शापे मारे कर रही है और जल्दी होनों गिफ्ता करके अगली कारवाई एरम किती जाओगी और तवाड़े नोट्स पर चेले लेंदते जाओगा जड़े लड़की री की मिलेशन है गिया होना और तुसी जड़ी फाइव किती है गया उजवच की है ने लड़की ठीक है नॉर्मल है लेकिन फिर भी जदन आयोज जहलात पैदा हूंदे हो तां मैंटली अपसर्ता नैच्रली है वह तां होगी होईगी और साथ ड़ेवल पठान कोट से कवर रंधावा जिवे पंजवाप टीवी